First of all good morning to all of you. तो अपन लेक्चर कंटिन्यू करते हैं, lecture number seven, strength of material, stress strain का। तो अब देखो इसके अंदर हम, अ, जो लास्ट टाइम जो हमने पढ़ा था उससे आगे कैरी फॉरवर्ड करते हैं। अब हम देखते हैं इसके अंदर कंपोजिट बार या फिर कंपाउंड बार या कंपोजिट सेक्शन, ये देखते हैं अपन क्या चीज़ होती है, इसके क्वेश्चंस कैसे आते हैं। सॉरी, अपन दो चीज़ पढ़ चुके थे, इलोंगेशन पढ़ रहे थे हम लास्ट टाइम। हम क्या पढ़ रहे थे? इलोंगेशन पढ़ रहे थे। तो इलोंगेशन हम किस किस चीज़ की देख चुके थे? दो केसेस देख लिए थे हमने। पहला केस तो tapering circular section uniform taper, और दूसरा हमने क्या पढ़ा था? यूनिफॉर्म टेपर रेक्टेंगल सेक्शन, ठीक है। तीसरा अब हम देखते हैं क्या इलोंगेशन देखना है हमको, किस चीज के कारण देख रहे हैं हम। ये दो चीज तो हम देख चुके थे, और तीसरा हमारा केस था elongation of prismatic bar due to self weight. बात क्लियर है? तो बात हो रही है यहां पर किसकी? प्रिज्मेटिक बार की। प्रिज्मेटिक वर्ड के बारे में आपको बता चुका हूं, ऐसी बार या ऐसा मेंबर जिसका कोई भी क्रॉस सेक्शन अपन काट कर देखें तो सेम मिलेगा, उसे बोलते हैं अपन प्रिज्मेटिक। तो वो होती है हमारी प्रिज्मेटिक बार। जैसे कि ये है हमारी प्रिज्मेटिक बार। तो इस बार पर मैं अगर यहां पर देख रहा हूं इस सेक्शन पर, तो इस वाले सेक्शन पर टोटल लोड क्या है? इससे ऊपर का ही तो लोड होगा टोटल भाई, इससे ऊपर का सेल्फ वेट ही तो होगा। अगर आप इस सेक्शन को देखोगे तो ये वेट है, तो इस अपने सेल्फ वेट के कारण और क्या है, इस सेक्शन पर अपन ने देखा तो ये जो वेट है ये यहां, यहां तक का, ये, ये किसकी तरह काम करेगा? इस सेक्शन पर लोड की तरह काम करेगा। अगर मैं इस सेक्शन का क्या निकालूं, टोटल वेट निकालूं, कैपिटल डब्ल्यू। कैपिटल डब्ल्यू कैसे निकालोगे आप? अगर आपको किसी भी मेटेरियल क्या पता है, यूनिट वेट, यूनिट वेट को अपन किससे डिनोट करते हैं? गामा से। आपको पता है ना यूनिट वेट, किसी भी चीज का यूनिट वेट क्या होता है? एक तो होती है हमारी भाई डेंसिटी, जिसको हम बोलते हैं मास डेंसिटी या डेंसिटी, दोनों एक ही चीज होती है। तो हमारी डेंसिटी क्या होती है? Mass per unit volume is called as density. और इसकी यूनिट क्या होती है हमारी? किलोग्राम पर मीटर क्यूब। इसका मतलब क्या होता है कि किसी भी वॉल्यूम के अंदर, वॉल्यूम को अगर आप यूनिट कर दो, यूनिट का मतलब आपने क्या कर दिया, एक बाई एक बाई एक, ये आपने क्यूब बना दिया। तो इस क्यूब के अंदर वो जो मटेरियल है वो कितना उसका मास आ पा रहा है, उसे हम क्या बोलते हैं? डेंसिटी। किसी एक मीटर क्यूब के अंदर कितना मास आ पा रहा है उसे क्या बोलते हैं? उस मटेरियल की डेंसिटी। तो वो फिक्स होती है, लगभग क्या होती है फिक्स। मान लीजिए मेरे पास एक कंटेनर है, कितने बाई कितने का है, एक मीटर बाई एक मीटर बाई एक मीटर का। उसके अंदर मैं क्या डाल रहा हूं, मैंने उसमें घी डाल दिया, घी डाल करके मैंने उसको फुल भर दिया। तो घी डालकर मैं उसको फुल भर चुका हूं, तो घी जो है उसके अंदर मान लीजिए पचास किलोग्राम आ चुका है।
तो उसकी डेंसिटी कितनी हो गई घी की, कि 50 किलोग्राम आ पा रहा है, कितने में, एक मीटर क्यूब में। तो डेंसिटी क्या हो गई, 50 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। तो अब हमें समझ में आ गया कि एक मीटर क्यूब में घी कितना आएगा, 50 किलोग्राम। अब अगर मैं आपसे पूछता हूं ना कि दो मीटर क्यूब में कितना घी आएगा, तो अपन कह देंगे 100 किलोग्राम घी आएगा। क्यों? क्योंकि उसकी मास डेंसिटी क्या है, 50 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। तो इस तरह से इसका यूज होता है। तो जैसे मास डेंसिटी होती है, तो यहां तो हम बात कर रहे थे मास की। मास और वेट में क्या अंतर होता है? मास और वेट के अंदर केवल अंतर होता है ग्रेविटेशनल फोर्स का। अगर आप ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन को ऐड कर देते हो तो वो जो मास है हमारा वो क्या कहलाता है, फोर्स बन जाता है। मास फोर्स नहीं होता है, लेकिन मास फोर्स कब बनेगा, जब आप उसमें ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन लगा दोगे। आप जानते हो ना, एफ बराबर एम इंटू जी। फोर्स क्या होता है हमारा, मास इंटू में, किसने बताया था, न्यूटन का सेकंड लॉ है भाई, एफ बराबर एम ए, वहीं से तो आया ये। ए का मतलब एक्सेलरेशन होता है। अब एक्सेलरेशन कोई सा भी हो सकता है, आप अगर नीचे की डायरेक्शन में लगा रहे हो तो आपका ग्रेविटेशनल तो हमेशा नीचे की तरफ होगा, ऐसे भी तो जा सकती है बॉडी, तो ये कौन सा होगा हमारा, एक्सेलरेशन सिंपल। तो एक्सेलरेशन तो बहुत सारे हैं, इस डायरेक्शन में, इसमें, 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 लेकिन डाउनवर्ड डायरेक्शन में कौन सा होगा हमारा नेचुरल एक्सेलरेशन, कौन सा होगा हमारा, ग्रेविटेशनल फोर्स होगा। तो ये हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स है, स्मॉल जी से अपन इसको डिनोट कर रहे हैं, स्मॉल जी से। तो देखो भाई, F बराबर m इंटू जी, मतलब अगर F क्या हो गया अब हमारा, F हो गया हमारा फोर्स, और फोर्स की यूनिट क्या होती है, न्यूटन। फोर्स की यूनिट होती है हमारी न्यूटन। तो आपने m मतलब किलोग्राम को जैसे ही किससे गुणा किया, मीटर पर सेकंड स्क्वायर से, ऑटोमेटिकली किसमें कन्वर्ट हो गया वो, न्यूटन में। तो आप ऐसे नहीं कह सकते कि m इंटू जी को kilogram metre per second square है, लेकिन सर ये न्यूटन कैसे आ गया। इस चीज को ही क्या बोला गया है, न्यूटन, एक न्यूटन। बात क्लियर है? तो ये हमारा कन्वर्ट हो चुका है। तो सिंपल सी बात मैं आपको बोलूं, अगर आप मास को जी से गुणा कर दोगे, जब तक मास तो अकेला किलोग्राम है, जैसे ही आपने इसको जी से गुणा कर दिया, अब आप उसको क्या बोलोगे, फोर्स, मतलब किसके अंदर चलेगी इसकी यूनिट, न्यूटन के अंदर। इतनी सी बात है। तो मास को जैसे ही आप गुणा कर दोगे मीटर पर सेकंड स्क्वायर से, तो ऑटोमेटिकली किसमें कन्वर्ट हो चुका है वो, वो कन्वर्ट हो चुका है न्यूटन के अंदर। तो ये हमारा न्यूटन हो। तो वेट, अब देखो वेट के बारे में बात कर रहा था, तो वेट क्या होता है, मास इंटू में ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। तो अगर मैं यहां पर क्या कर दूं, इस मास की जगह वो जो मैं कंटेनर की बात करता हूं, घी डाला है, तो घी का अगर मैं वेट के रूप में बोलूंगा तो वेट के रूप में मुझे न्यूटन में बोलना पड़ेगा, क्योंकि वेट क्या होता है, फोर्स होता है। तो मैंने क्या किया, मास को अगर जी से गुणा कर दिया, एम को एम इंटू जी कर दिया, तो ये जो हमारा ये क्या हो चुका है, वेट हो गया। वेट को हम किसमें बोलते हैं, किलो न्यूटन या न्यूटन में, किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब या न्यूटन पर मीटर क्यूब, जैसे ही मानो आप। ये तो केवल मैंने बता दिया क्या होता है, पावर होती है दस की, ठीक है ना। तो इसको हम क्या बोलते हैं, ये हो गया हमारा W upon V, weight upon में volume, kilo newton per metre cube. ये होता है हमारा यूनिट वेट। यूनिट वेट का मतलब यूनिट वॉल्यूम में उपस्थित वेट, किसी भी मेटेरियल की यूनिट वॉल्यूम में कितना वेट उपस्थित हो उसे क्या बोलेंगे हम, यूनिट वेट। ये होता है यूनिट वेट, ये होता है मास डेंसिटी। तो आपको किसी भी को ये चीजें क्या होती है, फिक्स होती हैं किसी मटेरियल की, पहले से निकाली हुई सारी चीजें। सॉइल का, ठीक है, प्लास्टिक का, स्टील का, कोई भी चीज मान लो, कोई भी मटेरियल, सबकी ये चीजें क्या होती हैं, फिक्स होती हैं, गामा वगैरह, ठीक है ना, गामा। और तो कई जगह तो भाई देखो इसको वेट को गामा से डिनोट कर देते हैं, कई जगह इसको डिनोट कर देते हैं हमारे ओमेगा से, कई जगह डिनोट कर देते हैं लैम्बडा से, मतलब एक ही है, मैक्सिमम जगह आपको ये गामा मिलेगा। किसी, अ, अपने इसके अंदर जो स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल है उसमें लैम्बडा से डिनोट करते हैं, सॉइल मैकेनिक्स में गामा से भी करते हैं, ओमेगा से भी करते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, सारी एक ही चीज़ है, न्यूटन पर मीटर क्यूब में आती है इनकी वैल्यूज। बात क्लियर है। अब मैं आपको क्या कहना चाह रहा था, मैं ये कहना चाह रहा हूं, अगर मैं निकालना चाह रहा हूं किसी भी चीज का, मेरे को वेट निकालना है, टोटल वेट कितना है किसी भी चीज का टोटल वेट निकालना है तो, और मेरे को गामा पता है, तो आप क्या करोगे, आप जानते हो गामा बराबर वेट अपॉन वॉल्यूम होता है, तो टोटल वेट क्या हो जाएगा, गामा इनटू में वॉल्यूम। बस मैं आपको ये बताना चाह रहा था। तो देखो भाई, इस सेक्शन पर नीचे की ओर टोटल कितना फोर्स लग रहा है, टोटल फोर्स जो लग रहा है इस सेक्शन पर वो लग रहा है वेट के बराबर। और वेट आप कैसे निकालोगे, आपको इस बॉडी का यूनिट वेट पता है, तो गामा पता है आपको, गामा इंटू में वॉल्यूम कर दोगे। अब वॉल्यूम कौन सी आएगी भाई, वॉल्यूम आएगी इस मटेरियल में यहां तक की वॉल्यूम, मतलब ये जो भी डिस्टेंस है, मान लो एक्स है और ये सर्कुलर बार है, तो आप वॉल्यूम कैसे निकालोगे, वॉल्यूम होता है हमारा एरिया इंटू में लेंथ, यही तो होता है वॉल्यूम। अब इसको मैं आगे करता हूं तो गामा इंटू में एरिया, एरिया तो इसका जो भी हो, मान लो ये सर्कुलर है तो pi by four D square, rectangle है तो इसका जो भी एरिया होगा, मैंने तो आपको सामने से दिखा रखा है, नीचे से जो भी इसका एरिया होगा, रेक्टेंगल है तो बी इंटू डी, स्क्वायर तो बी स्क्वायर, जो भी एरिया है वो मैं इसको लिख दिया, ये तो कांस्टेंट रहेगा, दे के रखेगा एरिया आपको। और ये, अ, टोटल लेंथ क्या होगी इसकी, एक्स। तो इस तरह से मैं इसका क्या निकाल पा रहा हूं, टोटल फोर्स, कौन सा वाला, इस सेक्शन पर। तो अब चाहे मैं इस डायग्राम को एस, और ये वाले डिस्टेंस मान लो वाई है, ये वाई है, डब्ल्यू बराबर गामा ए एक्स। अब चाहे मैं ऐसे दिखाऊं चाहे ऐसे दिखाऊं, बात तो एक ही है। क्यों है बात? क्योंकि हम जो निकाल रहे हैं ना इलोंगेशन, वो निकाल रहे हैं सेल्फ वेट के कारण, कि खुद के वेट के कारण कितनी डिफॉर्मेशन होगी। तो खुद के वेट के कारण इस तरह से निकालते हैं अपन। ये मैंने आपको केवल थोड़ी सी बात बताई थी किस तरह से निकाला जाता है। तो खुद के वेट के कारण डिफॉर्मेशन होगी क्या नहीं होगी? बिल्कुल होगी। आप चाहे इस पर लोड मत लगाओ, आप इस पर लोड बिल्कुल भी मत लगाओ, लेकिन अपने आप फिर भी इलोंगेट होगा। क्यों? क्योंकि हर सेक्शन पर क्या है, एक फोर्स लग रहा है। तो देखो भाई, अब हम इसको किस तरह से निकालेंगे, लेकिन सबसे ज्यादा कहां पर होगा, इस वाले सेक्शन पर, क्योंकि इस वाले सेक्शन पर ये जो ऊपर वाला सेक्शन दिख रहा है ना आपको, यहां पर सबसे ज्यादा लोड लग रहा है। सबसे ज्यादा क्यों लग रहा है भाई, आपको समझ में आ रहा होगा। अगर मैं सेक्शन ये लेता हूं तो केवल इतना सा, ये लेता हूं तो ये वाला लोड हो गया, ये लेता हूं तो ये, यहां लूंगा तो ये पूरा का पूरा कवर हो जाएगा, ये पूरा का पूरा इसका कवर हो पाएगा। ये इसका एरिया लिख देता हूं मैं, क्रॉस सेक्शन एरिया बराबर कैपिटल ए। तो कंप्लीट एरिया इसका क्या हो चुका है, कवर हो चुका है, कंप्लीट लेंथ कवर हो चुकी है, तो इसकी पूरी वॉल्यूम आएगी। तो इस वाले केस में इस सेल्फ वेट के कारण, जो खुद का वेट है उसके कारण क्या डिफॉर्मेशन होती है, डेल्टा एल बराबर डेल्टा एल बराबर डब्ल्यू एल अपॉन में टू ए ई, ये इसका फॉर्मूला होता है। बस आपको इतना सा ध्यान रखना है। अब देखो भाई यहां पर काम की चीज क्या है कि डब्ल्यू क्या है, डब्ल्यू क्या है, total weight of body, total weight है ये, टोटल वेट कैसे निकालोगे आप, गामा इंटू में वॉल्यूम। ये भाई गामा लिख रहा है और ये लिख रहा है वॉल्यूम कैपिटल वी। तो इतनी सी बात थी ये, इस तरह से हम निकालते हैं इसके अंदर। अब देखो मैंने ये जो दिखाया ना ये डिफॉर्मेशन इलोंगेशन, ये कौन से सेक्शन पर, ऊपर वाले सेक्शन पर। क्यों? क्योंकि यहां पर मैक्सिमम होगा, टोटल लोड जो लग रहा है इसी सेक्शन पर सबसे ज्यादा लग रहा है। अब आपको एक चीज समझ आ रही होगी, अगर ये बार हमारी प्रिज्मेटिक होती और यहां पर लोड लगा होता, ये प्रिज्मेटिक बार ही है, अगर यहां पर लोड ऐसे लगा होता पी, तो उसके कारण मान लो वो लोड भी कितना लग रहा है, इसी वेट के बराबर लग रहा है डब्ल्यू के बराबर, तब हमारा कितना होता डिफॉर्मेशन, हम सेल्फ वेट काउंट नहीं कर रहे केवल इस लोड के कारण, तो हमारा वही होता है डब्ल्यू एल अपॉन में ए ई। और यहां पर कितना है सेल्फ वेट के कारण, अब हम क्या कर रहे हैं केवल इस वेट के कारण देख रहे हैं, तो डब्ल्यू एल अपॉन में टू ए ई। तो आपको कुछ समझ में आ रहा है कि सेम क्वांटिटी का अगर आप लोड लगाते हो ना, सेम वेट के बराबर अगर आप लोड लगाते हो तो जो डिफॉर्मेशन होगा इसका दुगना होगा। देखो ना ये W L upon A W L upon में टू ए, टू का मतलब क्या है एक बटे दो, इसका एक बटे दो है। कौन से केस में, जब आपने सेल्फ वेट के कारण, तो उसको तो हम नोट में लिख देंगे, ये क्वेश्चन पूछा जाता है जनरली, उसको हम नोट में लिख देंगे। तो ये जो डिफॉर्मेशन था ये किसके टर्म में था, किसके रूप में था, ये था टोटल वेट के रूप में। अगर मैं निकालना चाहूँ किसके रूप में, अगर मैं निकालना चाह रहा हूं इसको गामा की फॉर्म में, आपको यूनिट वेट दे रखा है, तो आप कैसे निकालोगे, अब लिख देते हैं अपन in terms of unit weight. Unit weight के रूप में कैसे निकालेंगे, W बराबर गामा इंटू we, ये होता है W total weight, मैं आपको बता चुका हूं ये। तो W बराबर गामा इंटू वॉल्यूम कैसे निकालेंगे अपन, एरिया इंटू में लेंथ करके। तो हमारा गामा क्या हो गया, इसलिए गामा बराबर W by A L. बात क्लियर है? या फिर हम क्या करें, कुछ नहीं करना, इसको लिख देते हैं first, therefore from equation one, one में अपन क्या करेंगे, W की जगह ये पुट कर देंगे, डेल्टा एल बराबर W की जगह क्या पुट कर दें, gamma into A into L into में एल अपॉन में ए इंटू ई। क्या आया भाई, ए से ए कैंसिल, एल का square, gamma L square upon में टू और आएगा गामा एल स्क्वायर अपॉन में टू ई, तो डेल्टा एल बराबर गामा एल स्क्वायर अपॉन में टू ई। यहाँ पर गामा क्या है, यूनिट वेट ऑफ मटेरियल। ये हमारी सिंपल सी बात है। तो हमारी दो ही इक्वेशन बनी है, दोनों एक ही। अगर आपको क्वेश्चन में क्या देके रखता है कि भाई टोटल वेट जो है मेंबर का या बार का डब्ल्यू है, तब कैसे निकालेंगे, डब्ल्यू एल अपॉन में टू ए ई। वो कहता है भाई बार जिस भी मटेरियल से बनी हुई है उस मटेरियल का यूनिट वेट जो है वो हमारा कितना है, गामा, तो आप इससे निकालो गामा एल स्क्वायर अपॉन में टू ई। सिंपल कॉन्सेप्ट है। इसके बाद फिर हम नोट के अंदर लिख लेंगे वो चीज जो मैं आपको बता रहा था। इसको आप उतारो, मैं इसको मिटा रहा हूं, पॉज करके उतारें, मैं इसे मिटाता हूं। दोनों टर्म में मैं आपको बता चुका हूं। अब देखो नोट क्या है, नोट है हमारा elongation of bar due to, आप इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं, देखो शॉर्ट फॉर्म में याद रखने के लिए आप ऐसे ध्यान रखोगे, एक तो ये केस है अपना, ठीक है, ये तो कौन सा वाला केस है, सेल्फ वेट केस। इस वाले केस में टोटल वेट बराबर क्या है, कैपिटल डब्ल्यू। बात क्लियर है। और एक ये वाला केस है जिसमें आपने कैपिटल डब्ल्यू लगा रखा है, इस वेट के बराबर लगा रखा है यहां पर लोड, ठीक है, अप्लाइड लोड केस। लेकिन अप्लाइड लोड कितना है, ये कंडीशन फिक्स है भाई, अप्लाइड लोड कितना है, जितना इसका सेल्फ वेट है। इन दोनों कारण हम डिफॉर्मेशन देख रहे हैं। तो ये वन है और ये टू है, तो डेल्टा एल वन अपॉन में delta L two, delta L one इसके कारण कितनी होती है, पढ़ चुके डब्ल्यू एल अपॉन में टू ए ई, और इसके कारण कितनी होगी, लोड लग रहा है तो लोड के कारण तो load P L upon A E तो होता है, तो P L upon A E, क्या रेशो आ गया भाई, एक बटे दो। तो इसको मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इसके नीचे, deformation due to self weight upon में deformation due to load. Applied load equal to self weight बराबर कितना होगा भाई, एक बटे दो। उल्टा पूछ ले तो अपन दो बटे एक बराबर दो हो जाएगा। तो एक ही चीज़ है भाई इन दोनों का मतलब, तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो क्या थी हमारी, यहाँ पर जो हमारी इंपॉर्टेंट चीज़ वो थी क्या कि जो आप अप्लाइड लोड लगा रहे हो किसके बराबर है, equal to self weight. Self weight के बराबर होना चाहिए, तब की, तब की कंडीशन है ये। बात क्लियर है? आप इसको उतार लें, इसके बाद अपन चौथा केस लिखेंगे। चौथा केस क्या है, मैं इसको मिटाता हूं, आप इसे चौथा केस लिखेंगे। फोर्थ केस है हमारा elongation of uniform tapering bar due to self weight. देखो मैंने आपको चार केस बताए थे। सबसे पहला जो मैंने केस बताया था ना, उस केस में और जो तीसरा केस अभी बताया था वो दोनों लगभग सेम जैसे दिख रहे होंगे आपको। पहले केस और तीसरे केस किसके लिए थे हमारे, दोनों ही प्रिज्मेटिक बार के लिए थे, दोनों ही प्रिज्मेटिक, सॉरी ये था हमारा यूनिफॉर्म टेपर्ड क्रॉस सेक्शन, कौन सा था इसके अंदर हमारा, सर्कुलर था, और ये वाला कौन सा था हमारा, सर्कुलर रेक्टेंगल, कैसा भी हो सकता था, लेकिन ये हमारा प्रिज्मेटिक था। इन दोनों का हमने एक कंपैरिजन देखा था अभी लास्ट नोट के अंदर। इस वाले केस में uniform tapering bar due to self weight, इसकी बात कर रहा हूं मैं, पहले केस की और ये फोर्थ केस की, इन दोनों में क्या अंतर है, पहले केस में और चौथे केस में क्या अंतर है। इन दोनों ही केसेस में एक छोटा सा अंतर ये है, पहला केस तो हमारा है ये, पहला केस तो हमारा इस तरह से था, उसमें क्या है एक्चुअल में जो लोड है, जो हमारा टेपरिंग सेक्शन है उस पर लोड अप्लाइड है, उसके कारण हम ज्ञात कर रहे थे, अप्लाइड लोड के कारण हम देख रहे थे कि हम डिफॉर्मेशन किस तरह से निकालें। लेकिन इस वाले केस में क्या है, इस वाले केस में ये है कि अप्लाइड लोड नहीं है, सेक्शन तो टेपर्ड है लेकिन उसके खुद के वेट के कारण अपन देखना चाह रहे हैं। तो इसका अपन कैसे निकालेंगे, जैसे अभी हमने ये देखा था ना, सेम वैसे ही निकालेंगे। अभी हमने क्या किया था, अभी तो हमने ये देखा था कि इस वाले सेक्शन का कैसे निकालें, कि ये तो कैसा था प्रिज्मेटिक बार, तो प्रिज्मेटिक बार का सेल्फ वेट के कारण हम देख चुके थे। अब हम किसका निकालना चाह रहे हैं, इस तरह की कोई कोन टाइप की शेप है तो इसका खुद के वेट के कारण हम किस तरह से निकालेंगे। इसका भी सेल्फ वेट होगा कुछ ना कुछ डब्ल्यू, इसका भी सेल्फ वेट होगा। आपको याद रखने का मैं सीधा सा तरीका बताता हूं। याद रखने का इतना सा तरीका है इसका कि ये जो बार होती है ना, ये कौन सी हमारी, ये हमारी कोन है, कोन की तरह। जैसे आपको ये दिख रहा है, इसमें देखो अभी तो आपको ये इतना पोर्शन कैसा दिख रहा है, बिल्कुल सिलेंड्रिकल दिख रहा है, ठीक है, सिलेंड्रिकल दिख रहा है, इतने पोर्शन की बात कर रहा हूं मैं। तो ये आपको सिलेंड्रिकल जो दिख रहा है वो, वो कितना है, बिल्कुल ऐसा दिख रहा है आपको इसकी तरह सिलेंड्रिकल, बात के लिए। लेकिन जैसे ही मैं इसको क्या कर रहा हूं, इतने सेक्शन की बात कर रहा हूं, इसको मैं इस तरह से खोल रहा हूं तो ये आपको दिख रहा है ये वाला पोर्शन, ये क्या है, कोन है, ये है इसका कोन है और ये कोन के अंदर का पार्ट है। तो इन दोनों को, इन दोनों ही पार्ट को अगर मैं दिखाना चाहूं इस डायग्राम के अंदर, तो मैं क्या कर रहा हूं, देखो ये जो है ना ये वाला पोर्शन, ये तो हमारा ये अपर है, ये वाला पूरा कंप्लीट आपको सिलेंड्रिकल दिख रहा है, और जैसे ही मैं इसको यूं हटा दूंगा तो क्या आया मेरा, कोन आ गया। तो ये ऊपर का पार्ट जो है, ऊपर वाला पार्ट वो इस तरह से दिखेगा बाहर से दिखने पे तो, लेकिन एक्चुअल में क्या है अंदर से ये यूं है, अंदर से क्या है थोड़ा खोखला है। और जो नीचे वाला पार्ट है ये यहां से हट चुका है, ये क्या है इस तरह से है। बात क्लियर है? तो दो सेक्शन बन गए इस अकेले से, इस अकेले से दो सेक्शन बन चुके हैं, एक तो ये बन गया, एक ये बन गया। अब इस वाले को मैं उल्टा भी तो दिखा सकता हूं, इसको मैं, इसको मैं उल्टा दिखा सकता हूं। इस वाले सेक्शन का जो वेट है ना ऊपर वाले का, इसी से टूट के बना है, तो इन दोनों का जो वेट है, इसका मान लो डब्ल्यू वन है और इसका डब्ल्यू टू है, इन दोनों का वेट किसके बराबर होगा, इस डब्ल्यू के बराबर होगा। बात क्लियर है? ये वाला डब्ल्यू वन है, ये डब्ल्यू टू है, डब्ल्यू के बराबर होगा, और इसका जो वेट होगा ज्यादा होगा या इसका ज्यादा होगा, इस वाले का ज्यादा होता है, ये होता है इसका दो तिहाई और ये होता है इसका एक तिहाई, ये होता है दो बटे तीन ऑफ डब्ल्यू और ये होता है एक बटे तीन ऑफ डब्ल्यू। तो कितना होगा, दो बटे तीन प्लस एक बटे तीन बराबर वही डब्ल्यू हो गया। इसका मतलब क्या है, आपको इस वाले कोन का वेट पता चल चुका है। वेट कितना होता है, ये होता है एक तिहाई होता है इसका।
जब इसका एक तिहाई ये इसका वेट है तो इसका जो डिफॉर्मेशन होगा वो भी क्या होगा, इसका एक तिहाई होगा। जब लोड ही घट चुका है, एक बटे तीन पे पहुंच चुका है लोड, तो उसके कारण जो डिफॉर्मेशन होगा वो भी क्या हो जाएगा, एक तिहाई हो जाएगा। तो अगर मैं इसके रूप में बात करूंगा टोटल वेट के रूप में, तब तो हमारा फॉर्मूला वही रहेगा डब्ल्यू एल अपॉन में टू ए ई। बस यहां पर जो वेट है इस वाले के लिए ज्ञात करेंगे हम, तो वेट की वैल्यू क्या रहेगी, जो भी अपन निकाल रहे हैं इसकी वैल्यू वो रहेगी, जो भी इसका वेट होगा कंप्लीट वो वाली, वो वाली वैल्यू पुट करेंगे। और जब हम इसके लिए निकाल रहे हैं तो इसका वेट पुट करेंगे, तो दोनों के लिए क्या होगा, ये सेम फॉर्मूला। लेकिन अगर हम बात करते हैं किसकी, गामा के रूप में, गामा के रूप में अगर हम बात करते हैं यूनिट वेट के रूप में, तो इसका तो कम हो गया ना, तब वहां पर फॉर्मूला हमारा क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। गामा एल स्क्वायर अपॉन में टू ई था इसके लिए, और इसका कितना हो जाएगा, एक तिहाई हो जाएगा, गामा एल स्क्वायर अपॉन में सिक्स ई। आपको शॉर्ट में ऐसे ही याद रखना है कि ये जो हमारी बार होती है, कोन टाइप की जो बार है, यूनिफॉर्म टेपर्ड बार है, इसका सेल्फ वेट के कारण कितना हो जाएगा, एक बटे तीन। क्यों? क्योंकि उसका वेट भी क्या है, एक तिहाई है। अब इसको हम उतारते हैं इस टर्म के रूप में, मैं आपको दिखा भी देता हूं किस तरह से कैलकुलेट होके आया है ये। ये इसकी लेंथ एल है, ये है total weight W, total weight बराबर डब्ल्यू, ये इसका टोटल वेट है। तो हमारा यहाँ डेल्टा एल क्या आ जाएगा, डब्ल्यू एल अपॉन में two into A into E, where W is equals to total weight of bar, और ये क्या होता है, यूनिट वेट इंटू है लेंथ, और यहाँ पर यूनिट वेट क्या हो जाता है हमारा, एक बटे तीन आएगा, यहाँ पर कितना हो जाएगा, एक बटे तीन ए इंटू में एल इंटू में गामा, वॉल्यूम इंटू में गामा इंटू वॉल्यूम होता है वेट हमारा, तो गामा इंटू वॉल्यूम कैसे निकालते हैं हम, एक बटे तीन ए इंटू में एल। अब हम इसको निकालते हैं किसके रूप में, in terms of unit weight. Unit weight के रूप में अगर अपन इसको निकालना चाहते हैं तो हमारा क्या हो जाएगा, डेल्टा सिंस डब्ल्यू बराबर गामा इंटू we, और यहाँ पर गामा तो गामा होता है, वॉल्यूम क्या है, एक बटे तीन ए इंटू में एल। देयरफॉर डेल्टा एल बराबर डब्ल्यू की जगह पुट कर दिया हमने, क्या पुट कर दिया, गामा इंटू में एक बटे तीन ए इंटू एल इंटू में एल अपॉन में two A E, gamma L square upon में सिक्स ई, डेल्टा एल बराबर गामा एल स्क्वायर अपॉन में six E, where gamma is equals to unit weight of material. बात क्लियर है भाई? ये हमारी कंप्लीट चीज़ थी, elongation of uniform tapering bar due to self weight. तो ये हमारा जो फोर्थ सेक्शन था ये भी अपना कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हम देखते हैं एक चीज़ क्या, इसके बाद हम देखते हैं एक नोट, वो क्या है हमारा, यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ बार कौन सी होती है। यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ बार के बारे में बात करते हैं अपन। तो यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ बार कौन सी है हमारी, ये वो बार होती है, आप इसको उतार लो फिर यहीं पर बता पाऊंगा मैं आपको, नीचे इतना स्पेस नहीं है। नोट डालकर लिख लेंगे uniform strength bar, uniform strength bar note डालकर लिख लेंगे। भाई एक एक वर्ड को बहुत ध्यान से सुने, लिमिटेड वर्ड्स का यूज़ करूंगा मैं। सिलेबस अपना बहुत लंबा है, इसके बाद एक सब्जेक्ट और पढ़ाना है मुझे, वो भी काफ़ी लेंदी है। तो देखो भाई यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ की बात कर रहे हैं अपन, यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ बार की बात कर रहे हैं, कौन सी होती है ये, कोई बार है, इस पर क्या है, लोड लगा हुआ है पी। तो इस लोड के कारण अब मैं देख रहा हूं इस सेक्शन पर, इस सेक्शन पर स्ट्रेस देख रहा हूं, stress due to load plus self weight. अब दोनों चीजों के कारण देख रहे हो आप स्ट्रेस। या तो हमने एक, एक चीज तो हमने पढ़ी थी, क्या पढ़ी थी भाई, केवल लोड के कारण पहले, उसके बाद में हमने सेल्फ वेट के कारण। अब हम क्या देख रहे हैं, दोनों ही चीजों के कारण, लोड भी और सेल्फ वेट भी। तो क्या हो जाएगा, इन दोनों का योग हो जाएगा। डिफॉर्मेशन निकालने के लिए क्या हो जाएगा, डब्ल्यू एल अपॉन में ए ई और ये डब्ल्यू एल अपॉन में टू ए ई। तो इन ये क्या हो जाएगा हमारा, डब्ल्यू एल अपॉन में A E plus two A E common ले लिया, तो डब्ल्यू एल अपॉन में A E common one plus one by two, three by two W L upon में ए ई।
ये हमारा डिफॉर्मेशन में निकाल लिया। हम देख रहे हैं स्ट्रेस की वैल्यू प्रत्येक सेक्शन पर किसके कारण, अप्लाइड लोड और सेल्फ वेट दोनों कारण। तो अप्लाइड लोड तो भाई पी लग रहा है, तो ऐसी बार जिसमें क्या है, इन दोनों ही चीजों के कारण प्रत्येक सेक्शन पर स्ट्रेस की वैल्यू क्या मिल रही है, सेम मिल रही है, तो उस बार को हम क्या बोलेंगे, यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ बार, कि उसके प्रत्येक पॉइंट पर स्ट्रेंथ क्या है, सेम है। अब भाई इसमें आपको मैं बताता हूं, अगर अपन यहां पर स्ट्रेस देखेंगे ना तो क्या हो जाएगा हमारा लोड अपॉन एरिया। ये किसके कारण है भाई, लोड हमारा कांस्टेंट है, एरिया भी हमारा कांस्टेंट ले लिया मैंने, वैल्यू आ गई कांस्टेंट आ गई। यहां पर स्ट्रेस की वैल्यू सेम आ गई, यहां पर देख रहा हूं तब भी सेम आएगी, तब भी सेम आएगी, क्योंकि लोड और एरिया क्या है, कांस्टेंट है। लेकिन जैसे जैसे मैं ऊपर जाऊंगा ना, ये तो किसके कारण था स्ट्रेस, ये तो था हमारा स्ट्रेस किसके कारण, सिग्मा ड्यू टू लोड। ये कितना है हमारा पी अपॉन ए, और ये वैल्यू क्या आ रही है भाई, कांस्टेंट। मान लो ये 10 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर आ रही है, ठीक है। अब मैं क्या निकाल रहा हूं, स्ट्रेस निकाल रहा हूं हर सेक्शन पर किसके कारण, सेल्फ वेट के कारण। तो वो क्या होगा हमारा कि सेल्फ वेट अपॉन में उस वाले सेक्शन पर एरिया। अब सेल्फ वेट देखो, यहां पर अगर मैं देख रहा हूं इस सेक्शन पर सेल्फ वेट क्या होगा, ये वाला होगा सेल्फ वेट, मतलब वैल्यू ये कांस्टेंट है क्या, हर सेक्शन पर कांस्टेंट है क्या, नहीं, वेरिएबल है। ये क्या है, कांस्टेंट है। तो जैसे जैसे हम ऊपर जा रहे हैं ना, तो इसकी वैल्यू क्या होती जा रही है भाई, ये टोटल वैल्यू not constant. तो जैसे जैसे हम ऊपर जाते जा रहे हैं ये वैल्यू बढ़ रही है, ये बढ़ रही है, तो ये वाली वैल्यू भी बढ़ती जा रही है, क्योंकि ये तो कांस्टेंट है लेकिन ये कांस्टेंट नहीं है, तो ये वाली वैल्यू कंप्लीट सिग्मा की वैल्यू बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। मतलब ये सिग्मा फिक्स हो गया क्या ऊपर वाले की तरह हर सेक्शन पर? नहीं, not constant, constant नहीं है, ऊपर जाने पर बढ़ रहा है और नीचे आने पर घट रहा है। इसका मतलब अब इन दोनों को अगर हम जोड़ते हैं, ये प्लस में ये, प्रत्येक सेक्शन पर भाई इसकी वैल्यू तो अलग-अलग आ रही है, तो ये जो हमारा टोटल आएगा ना सिग्मा टी, सिग्मा टी बराबर क्या है, लोड के कारण और सेल्फ वेट के कारण, उसकी वैल्यू कांस्टेंट है क्या? नहीं। लेकिन हम तो यही निकालना चाह रहे हैं, हम तो कह रहे हैं कि ऐसी बीम जिसके प्रत्येक सेक्शन पर, ऐसी बार जिसके प्रत्येक सेक्शन पर सेल्फ वेट और लोड के कारण स्ट्रेंथ यूनिफॉर्म आती है, स्ट्रेस हमको यूनिफॉर्म प्राप्त होते हैं, तो उसे क्या बोलेंगे हम, यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ बार। तो यूनिफॉर्म प्राप्त करने के लिए क्या करें आप, अपन, अपन एक काम करते हैं, इस तरह की बार बनाते हैं जिसका एरिया क्या है, धीरे धीरे इसका जो रेशियो है वो क्या आता चला जाए हमारा कांस्टेंट। भाई ये बढ़ रहा है ना, तो इसको भी आप बढ़ा दो। ये कितना हो गया हमारा, ये था हमारा 9 था पहले, और ये कितना था हमारा 3, ठीक है। मैंने देखा अब मैंने देखा डब्ल्यू अपॉन ए, अगर मैं इस वेट को इस वाले सेक्शन पर देख रहा हूं तो कितना आ रहा है, 9 था। एरिया कितना था इस वाले सेक्शन पर, कम है, 3 है। रेशियो कितना आया, 3 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। ठीक है भाई, थोड़ा सा ऊपर बढ़ा, ऊपर बढ़ने पर जो हमारा ये था लोड वेट ज्यादा हो गया, कितना हो गया, 15। लेकिन यहां पर ये जो एरिया था, एरिया भी ज्यादा हो गया, कितना हो गया, मान लो 5, तो हमारा स्ट्रेस कितना आया, 3। तो क्या होता जा रहा है, अब जैसे जैसे मैं ऊपर जा रहा हूं मैंने बार ही ऐसे बना दी कि ये रेशो सेम आएगा। रेशो सेम का मतलब क्या है, ये वाला जो चीज है सेल्फ वेट के कारण स्ट्रेस, ये क्या हो गया है, कांस्टेंट हो गया है। बात क्लियर है। तो इस प्रकार की बार को हम क्या बोलेंगे, यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ बार। तो आप इसमें एक लाइन लिख देंगे एक इस वाले डायग्राम को। तो ऐसी बार हो सकती है कि यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ बार कभी नहीं हो पाएगी, ऐसी बार तो कभी भी नहीं हो पाएगी। तो फिर कैसी बार हो पाएगी यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ की बार, इस प्रकार की बार। Stress due to, due to load plus में सेल्फ वेट। तो यहां पर अपन लिखेंगे यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ बार में वो बार जिसके प्रत्येक सेक्शन पर अप्लाइड लोड व सेल्फ वेट के कारण स्ट्रेस सेम होता है, यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ बार कहलाती है। दोनों चीजों के कारण होना चाहिए भाई सेम। तो आप इसको नोट में उतार देंगे, मैं इसको मिटाता हूं। नेक्स्ट टॉपिक अब हम पढ़ेंगे क्या, कंपाउंड बार या कंपोजिट सेक्शन। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है कंपाउंड बार या कंपोजिट सेक्शन। ये क्या होती हैं, ये हमारी वो बार होती हैं जो एंड पर क्या है, बहुत ही ज्यादा रिजिडली कनेक्ट होती हैं।
देखो भाई, कंपाउंड या कंपोजिट बार क्या होती है? कंपोजिट सेक्शन, ये दो ऐसी बार होती हैं जो पैरेलली सेम लेंथ की बार होती है, जो पैरेलली रिजिडली कनेक्ट होती है एंड पर। दो पैरेलल बार हैं, इनको हमने इस तरह से लगा दिया और एंड पर क्या है, एक साथ फिक्स कर दिया, उनकी लेंथ फिक्स रहती है और फिर एंड पर हम लोड लगा रहे हैं। इस प्रकार के सेक्शन को हम बोलते हैं, दोनों अलग अलग मेटेरियल की बनी हुई, ये अलग मेटेरियल की है, यो ये वाली अलग मेटेरियल की है। इसको मैंने एक नंबर दे दिया, इसको दो नंबर दे दिया। इसकी जो ई है वो अलग है, ई वन, और इसका क्या होगा, ई टू होगा। बात क्लियर है? तो इन दोनों बार के जो रेशो है हमारा, सॉरी, इन दोनों बार को हम क्या बोलेंगे, कंपोजिट या कंपाउंड बार बोलेंगे। इस प्रकार की बार में आप लोड लगा रहे हो पी बाहर से, इसमें देखो काम की चीज क्या है, इसमें आप पी लगाओगे ना लोड बाहर से, तो दोनों ही बार जो हैं उन दोनों बार पर स्ट्रेस की वैल्यू अलग-अलग आएगी। इस टोटल लोड का कुछ लोड तो ये वाली बार झेलेगी और कुछ लोड ये वाली बार झेलेगी। भाई दोनों बार की ई अलग-अलग है, मतलब दोनों की प्रॉपर्टी अलग-अलग है। जब दोनों बार्स की प्रॉपर्टी अलग-अलग है तो इसकी स्ट्रेंथ अलग होगी, इसकी स्ट्रेंथ अलग होगी। ये अपने अनुसार लोड को झेल रही है, ये अपने अनुसार। ये झेल पा रही, मान लो 100 लग रहा है, 100 में से ये मजबूत है, ये 70 झेल रही है और ये कितना झेलेगी, 30। इसका मतलब क्या क्या है कि टोटल लोड जो होगा इन दोनों बार के अंदर जो लोड जनरेट हो रहा है, डेवलप हो रहा है, उस लोड के योग के बराबर होगा। दोनों बारें जब खींचेंगी तो दोनों में जो डिफॉर्मेशन है क्या होगा, सेम होगा। क्यों होगा सेम? क्योंकि दोनों रिजिडली कनेक्टेड हैं, कहां पर, एंड पर। तो इन दोनों ही बार में डेल्टा एल की बात करूं, एल वन वो किसके बराबर होगा, डेल्टा एल। अगर ये खींच रही है तो दोनों में इलोंगेशन बराबर होगा, श्रिंक हो रही है दोनों में कॉन्ट्रैक्शन बराबर होगा। तो अपने यहां पर ये दो कंडीशन काम किए हैं, बस इन दोनों कंडीशन के आधार पर हम निकालते हैं। क्वेश्चन क्या बनता है, आपको लोड दे देगा और पूछेगा भाई इसमें कितना लोड जनरेट हो रहा है और इसमें कितना हो रहा है। बात क्लियर है? इस तरह से क्वेश्चन पूछता है बस आपसे, इसमें कितना स्ट्रेस जनरेट हो रहा है। अगर आपको इसका एरिया पता है तो लोड अपॉन में स्ट्रेस, लोड अपॉन में एरिया कर दोगे तो स्ट्रेस आ जाएगा और दूसरे वाले का भी स्ट्रेस आ जाएगा।
तो बस केवल यही चीज पूछता है कंपाउंड बार में जो क्वेश्चन बनता है, आपको एक बार का आपको स्ट्रेस दे के रखेगा और दूसरी बार का स्ट्रेस पूछ लेगा। स्ट्रेस क्या होता है? लोड अपॉन एरिया। तो आपको लोड पता है तो स्ट्रेस पता है, स्ट्रेस पता है तो लोड पता है। तो इनमें केवल ये दो कंडीशन काम की, इनके एनालिसिस में, इनके एनालिसिस में अपन क्या करते हैं, कौन-कौन सी कंडीशन का यूज करते हैं, दोनों लोड का जो योग है वो टोटल लोड के बराबर होगा और जिन दोनों में डिफ्लेक्शन की वैल्यू क्या रहेगी, बराबर रहेगी। इसके आधार पर क्वेश्चंस जो बनते हैं वो क्वेश्चंस मैं आपको करवाता हूं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप एक दो लाइन लिखेंगे, क्या लिखेंगे इसके अंदर, यह दो सेम लेंथ व डिफरेंट मटेरियल की बार्स का वो पैरेलल अरेंजमेंट है जिसमें दोनों बार्स एंड पर रिजिडली कनेक्टेड होती हैं, व इन पर लोड अप्लाइड होता है। तो ये कंपाउंड बार क्या है, ये दो सेम लेंथ में डिफरेंट मटेरियल, सेम लेंथ में डिफरेंट मटेरियल की बार का वो पैरेलल अरेंजमेंट है, वो पैरेलल अरेंजमेंट है जिसमें दोनों बार्स एंड पर रिजिडली कनेक्ट होती हैं और इन पर लोड अप्लाइड होता है। तो ये हमारी कंपोजिट या कंपाउंड बार होती है। इसमें एक लाइन लिखेंगे, इन बार्स में अननोन फोर्स, स्ट्रेस या डिफॉर्मेशन ज्ञात करने के लिए निम्न दो कंडीशंस का यूज किया जाता है। कौन-कौन सी कंडीशन? एक तो P1 plus में P2 बराबर P, ये क्या है, P1 क्या है, P2 क्या है और P क्या है। ये P1 है हमारा लोड कैरिड बाय बार 1 और ये लोड कैरिड बाय बार 2, और P क्या है, टोटल अप्लाइड लोड। तो ये तो पहली कंडीशन है, और दूसरी कंडीशन क्या है हमारी, डेल्टा एल वन बराबर डेल्टा एल टू। ये कंडीशन वन है और ये कंडीशन टू है। डेल्टा एल वन क्या होता है हमारा? पी एल अपॉन में ए ई। तो पी तो दोनों का अलग अलग होगा, हो सकता है भाई, दोनों का पी क्या होगा, हो सकता है नहीं होगा ही अलग अलग, और एरिया भी अलग अलग हो सकता है, ए वन लिख दिया, ई अलग अलग हो सकता है, एल सेम है, पी टू एल अपॉन में A two E two, L से एल कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बन गई हमारी कंडीशन? इसको यहाँ तक का तो मेरे हिसाब से आपको दिखेगा नहीं, आप इसको उतार लो भाई, इसको उतार लो, मैं इसको मिटाता हूँ। तो अपन लिखते हैं यहाँ पे पी वन अपॉन में ए वन ई वन बराबर पी टू अपॉन में ए टू ई टू। ये इक्वेशन आ गई हमारी। P one upon A one क्या होता है हमारा? स्ट्रेस फोर्स अपॉन एरिया, और ये क्या होगा? स्ट्रेस इन टू अपॉन में ई टू। बात क्लियर है? तो यहाँ से हमारा सिग्मा वन बराबर क्या हो गया? Sigma two E one upon E two. E one upon E two जो होता है ना, इसको हम क्या बोलते हैं? Where E one by E two is equals to M. M का मतलब क्या है? मॉड्यूलर रेशियो एम। तो E one upon E two को मैं एम बोल रहा हूँ, sigma one sigma two into में एम। बात क्लियर है भाई? तो इस तरह से यहाँ पर अब मेरे को एक तो काम की इक्वेशन कौन सी है, ये वाली इक्वेशन काम की है, एक दो ये वाली इक्वेशन काम की है, और एक मेरी ये वाली इक्वेशन काम की है। क्यों है काम की? आपको अगर लोड के बारे में बात कर रहा है, आपसे पूछ रहा है भाई कितना लोड कैरिड किया, तो आप क्या करोगे, <clears throat> इनको नाम देते हैं क्या अपन, चलो नाम रहने दो, दो के दो कंडीशन थी हमारी। तो अगर आपसे पूछता ना कितना लोड कैरिड किया पहली बार ने दूसरी बार ने, तो आप क्या करोगे, पहली जो इक्वेशन थी P one plus P two बराबर पी, और एक इसका यूज करोगे। बात क्लियर है? यहां से क्या करोगे आप, P one upon A one E one बराबर पी टू, तो इसको आप इधर भेज दोगे, तो ये पी वन किसके रूप में आ जाएगा, पी टू के रूप में, और उसको यहां पुट कर देंगे, हमारा क्या निकल जाएगा, लोड की वैल्यू निकल जाएगी पी वन और पी टू। आपको क्या बोलता है, कि भाई किसी भी बार के अंदर आप बताओ, पहली बार के अंदर तो स्ट्रेसेस इतने हैं, दूसरी में बताओ स्ट्रेस क्या होंगे, और आपको क्या दे रखा है, मॉडुलर रेशियो। मॉडुलर रेशियो क्या होता है, दो जो बार हैं उनके जो हमारा उसका मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है उसका रेशियो होता है, दो बार्स के मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी का रेशियो होता है। ये जनरली जो इसमें ई वन लिखा है ना, ई वन होगा मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी किसका, जिसके ज्यादा है। ई वन तो यहां पर किसकी वैल्यू पुट करेंगे, उसके मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी पुट करेंगे, जो क्या है जिसकी वैल्यू ज्यादा है और जिसकी कम है उसको नीचे रखते हैं। जैसे स्टील और कंक्रीट की बात करें तो स्टील का ऊपर आएगा और नीचे कंक्रीट का आएगा, ई एस अपॉन में ई सी। बात क्लियर है? तो वो हमारा क्या होता है, मॉडुलर रेशियो आपको दे के रखेगा, मॉडुलर रेशियो नहीं दे के रखेगा तो ई वन ई टू दे देगा आपको। आपको क्या दे रखा है, ई वन दे रखा है, ई टू दे रखा है, या फिर आपको एम दे रखा है, एक ही बात है। और आपको क्या दे रखा है, कोई भी एक मटेरियल की स्ट्रेस दे रखी है और आपसे कहेगा दूसरे में बताओ कितनी स्ट्रेस होगी, आप तुरंत निकाल दोगे। दूसरे में आपको स्ट्रेस पता है तो दूसरे में स्ट्रेस पता होते ही आप क्या निकाल सकते हो, उसमें लोड निकाल सकते हो। लोड कैसे निकालोगे, मान लो आपको सिग्मा वन कैलकुलेट हो चुका है, तो सिग्मा वन क्या होता है हमारा, पी वन अपॉन में ए वन। तो सिग्मा वन को ए वन से मल्टीप्लाई करते ही आपका क्या आ गया, पी वन। कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं इस टॉपिक से, बनाना चाहो तो, लेकिन अपन इसमें से स्पेसिफाइड क्वेश्चंस मैं आपको बताता हूं एक दो किस तरह क्वेश्चंस आते हैं। आप इसको उतार लेंगे, इसको उतार लेंगे। अब मैं एक क्वेश्चन लिखता हूं। <clears throat> तो भाई कंपोजिट बार में क्या चीज सेम होती है, आपसे पूछे कंपोजिट बार में क्या चीज सेम होती है, स्ट्रेस, स्ट्रेन, लोड, क्या चीज सेम होती है भाई, स्ट्रेन सेम होती है। स्ट्रेस सेम होता है क्या दोनों बार्स में? नहीं। लोड सेम होता है क्या? नहीं। पी वन पी टू थोड़ी लिखते फिर हम, हाँ तो पी लिख देते। सिग्मा वन सिग्मा टू थोड़ी लिखते, सिग्मा लिख देते। वहां पर क्या सेम होता है, स्ट्रेन सेम होता है। ये दूसरी कंडीशन अपन को बताती है। आप नोट में लिख देंगे, नोट में लिखेंगे कंपाउंड बार्स में लिखेंगे, कंपाउंड बार्स में स्ट्रेन ब्रैकेट में लिख देंगे डिफॉर्मेशन, स्ट्रेन ब्रैकेट में डिफॉर्मेशन सेम होता है, ठीक, सेम होता है। अब क्वेश्चन करेंगे अपन, क्वेश्चन में लिखेंगे ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है calculate permissible stresses in steel if permissible stress and modular ratio in concrete are 5 newton per mm square. देखो भाई, पहली बात तो मैं ऊपर से देखता हूं तो मेरे को ये कॉलम दिख रहा है इस तरह से। इस कॉलम में क्या है, दो चीजें हैं, एक तो हमारी कंक्रीट और एक क्या है हमारी स्टील। मतलब ये कौन सा है हमारा स्ट्रक्चर, दोनों की लेंथ सेम है, डिफरेंट मटेरियल है, मतलब ये क्या है, कंपोजिट सेक्शन। कंपोजिट सेक्शन है तो इसमें वही दो कंडीशन काम आएंगी, P one plus P two बराबर P and delta L one बराबर डेल्टा एल टू। इतनी बात समझ में आती है कि नहीं आती? इसको आप उतार लेंगे इस चीज को कि मतलब जो आरसीसी का जो स्ट्रक्चर है वो कौन सा होगा हमारा, आरसीसी का कॉलम या स्ट्रक्चर क्या है हमारा, कंक्रीट, वो सॉरी कंपोजिट सेक्शन है हमारा। और कंपोजिट सेक्शन तो ये दोनों कंडीशन काम आएंगी। तो आप सब कुछ निकाल सकते हो कि ये जो हमारा कॉलम है ये कितना लोड कैरिड करेगा, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस को भी हम इसी चीज से करेंगे, इसी एनालिसिस से करेंगे। मतलब ये दोनों इक्वेशंस का दोनों ही, आ, ये जो हमारे दोनों कंडीशन का यूज करके हम उनको ज्ञात करेंगे। अब इस वाले क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि आपसे कह रहा है कि परमिसिबल स्ट्रेस निकालो स्टील में, स्टील में स्ट्रेस बताओ कि हम कितने परमिट कर सकते हैं। अगर हमारे कंक्रीट में स्ट्रेस कितने हो, 5 न्यूटन पर एम स्क्वायर, और हमारा मॉडुलर रेशियो कितना है 15। मतलब आपको क्या दे रखा है, E S upon E C दे रखा है 15, मॉडुलर रेशियो 15 दे रखा है। मॉडुलर रेशियो क्या होता है हमारा, E S upon E C. ज्यादा वाला हमेशा ऊपर आएगा, ध्यान रखना, कम वाला हमेशा नीचे आता है। उसके बाद में आपको क्या दे रखा है, सिग्मा सी दे रखा है कितना, 5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। अब ये पूछ रहा है कि इसमें स्ट्रेस की वैल्यू क्या होगी। आप इस चीज को उतार लेना, मैं इसको मिटाता हूं और मैं इस, इस कंप्लीट क्वेश्चन को देखो भाई, गिवन, गिवन क्या है हमारे पास, सिग्मा सी बराबर 5 न्यूटन पर एम स्क्वायर और एम, एम क्या है हमारा 15 है, बराबर E S upon E C. ठीक, हम जानते हैं भाई since RCC is a composite section, so we can use conditions of Compound bar. Compound bar की जो दो कंडीशन थी उसको अपन यूज कर सकते हैं। हम जानते हैं क्या होता है हमारा सिग्मा वन अपॉन में ई वन बराबर sigma two upon E two. यहां पर सिग्मा वन क्या है? कंक्रीट। सिग्मा टू क्या है हमारा? सिग्मा टू है हमारा बात क्लियर है? तो यहां से आपको दिख रहा है सिग्मा एस क्या हो जाएगा हमारा, ई एस इधर चला जाएगा अपॉन में ई सी इंटू में sigma C. E S upon E C क्या होता है? मॉडुलर रेशियो। सिग्मा सी क्या है? ये सिग्मा एस बराबर एम कितना है? पंद्रह और सिग्मा सी कितना है? पाँच, पिचहत्तर न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। आंसर आ गया हमारा तुरंत। देखो कितना बड़ा फायदा है इसका। क्या बड़ा फायदा है? आप क्या करते अगर आपको ये पता नहीं होता ना कि मॉडुलर रेशो से हम निकाल सकते हैं ये, तो हम क्या करते पहले P one plus P two बराबर पी, पहली ये वाली कंडीशन यूज करते। पी वन क्या है हमारा? कंक्रीट, ये क्या है? स्टील, ये हमारा टोटल लोड है। टोटल लोड ही नहीं पता हमको, इसको पी की टर्म में पुट करके पहले हम पी निकालते, तब जाकर के हम क्या निकालते। केवल हमको यहां पर क्या चीज पता हमें, पी सी, ये हम निकाल सकते हैं। ये भी तब निकाल सकते थे हम जब हमारे पास क्या होता, एरिया होता। हम बहुत कंफ्यूज रहते इस वाले केस में। तो अपन को ये दूसरी कंडीशन जो थी, दूसरी कंडीशन से अगर इसमें एरिया दे के रखता ना तो अपन इस वाली कंडीशन का यूज कर लेते अपन। जब एरिया नहीं दे के रखा तो हमने इससे डायरेक्टली निकाल लिया। अब आपको इसके पीछे का एक छोटा सा कॉन्सेप्ट बताता हूँ कि ये क्या चीज़ निकल के आई है। ये, ये चीज़ निकल के आई है कि अगर हम कोई ये कॉलम है कंक्रीट का जिसमें ये बार्स हैं, बार को तो मैं दिखा नहीं सकता ऊपर से, सामने से देख रहे हैं कॉलम, ये लोड लग रहा है पी, तो ये जो टोटल लोड है इसको कौन-कौन झेलेगा, एक तो स्टील और एक कंक्रीट। स्टील कितना झेलेगी, कंक्रीट कितना झेलेगी, दोनों अलग-अलग पी वन और पी टू झेलेंगी, दोनों के योग जो है हमारा कैपिटल पी के बराबर होगा। तो हमारे जो कैप इसमें जो स्टील झेल रही है वो झेल रही है हमारा पी एस, और जो कंक्रीट झेल रही है वो पी सी। तो जो जितना भी लोड झेल रही है अपॉन में क्या कर दें हम, कंक्रीट का एरिया, तो हमारा क्या आएगा, स्ट्रेसेस किसके अंदर, कंक्रीट में। जितना भी लोड कौन झेल रही है, स्टील, उसका एरिया का भाग दे तो क्या आएगा हमारा स्ट्रेस किसके अंदर, स्टील के अंदर। दोनों की वैल्यूज क्या रहेंगी हमारी, डिफरेंट डिफरेंट रहेंगी, तो दोनों की लोड कैरिंग कैपेसिटी भी क्या रहेगी, अलग-अलग रहेगी। इन दोनों को अगर हम जोड़ देते तो हमारा टोटल लोड आ जाता है। तो यहां पर अपन ने क्या निकाला, केवल सिग्मा सी पता था हमको, तो हमने डायरेक्टली मॉडुलर रेशो की सहायता से क्या निकाल दिया, सिग्मा एस निकाल दिया। हमने मतलब एरिया वेरिया कुछ काम में लिया आएगा, कुछ भी काम में नहीं लिया, आपको ये पता था और आपने साथ में किसका यूज किया है, ई का यूज किया, और आपने क्या ज्ञात कर लिया, सिग्मा एस निकाल लिया। ये हमारा सिंपल सा तरीका था। अब अगर आपको क्वेश्चन में क्या दे के रखता है, मॉडुलर रेशो नहीं देता, ई एस और ई सी देता तो अपन ऐसे निकाल देते, डायरेक्टली यहाँ पर ई एस पुट किया, ई सी पुट किया, निकाल। आपको क्वेश्चन में सिग्मा एस दे रखा है, सिग्मा सी पूछ रहा तो निकाल लेंगे। दस क्वेश्चन बन सकते हैं, कॉन्सेप्ट यही है सेम। अब देखो एक क्वेश्चन क्या बनता है आपसे, लोड कैरिंग कैपेसिटी पूछेगा किसकी, कॉलम की। तो लोड कैरिंग कैपेसिटी आप सोचो कैसे निकालोगे कि भाई मेरे को पहले तो क्या पता चल जाए, आपको यही क्वेश्चन दे रखा है सेम, ठीक है, उसके अंदर बस आपको क्या है एरिया दे के रखेगा कि स्टील का एरिया तो इतना है और कंक्रीट का एरिया इतना है। आपको क्या क्या दे के रखेगा, सेम क्वेश्चन, मतलब आपको सिग्मा सी दे दिया या सिग्मा एस में से कोई एक चीज देगा, आपको मॉडुलर रेशो दे रखा है, आपको एरिया ऑफ कंक्रीट दे रखा है और आपको एरिया ऑफ स्टील दे रखा है। और क्या पूछ रहा है आपसे, लोड कैरिंग कैपेसिटी मतलब पी। तो कॉन्सेप्ट देखो, आप सोचो अपने दिमाग से, आप कैसे निकालोगे पी को। भाई मैं पी तब निकाल सकता हूं, पी क्या होता है हमारा, पी एस प्लस में पी सी। कितना लोड तो झेल रहा है हमारा स्टील और कितना लोड कैरी कर रहा है हमारा कंक्रीट, उन दोनों ही लोड्स का जो हमारा योग है वही क्या होगा हमारा कैपिटल पी होगा। तो कैपिटल पी, पी एस कैसे निकालेंगे हम, हमको सिग्मा एस पता है, अगर ए एस दे रखा है तो सिग्मा एस इंटू में ए एस कर दोगे तो पी एस पता चल जाएगा। सिग्मा सी आपको दे रखा था, ए सी दे रखा था, इन दोनों गुणा कर देंगे तो पी सी पता चल जाएगा। पी सी पता है, पी एस पता है तो पी निकल गया। कुल मिला के आपको क्या निकालना है, बस सेम चीज निकालनी है, जैसे जितना आपने ये किया है ना यहां तक, और उसको आप क्या कर दोगे, सिग्मा एस पता चल गया आपको और सिग्मा सी आपको दे रखा था, ए एस ए सी दे रखा था, तो आप यहां से क्या निकालोगे, सिग्मा एस इंटू में ए एस कर दोगे, तब आपका क्या आ जाएगा, पी एस आ जाएगा। Sigma C into A C कर दोगे तो पी सी आ जाएगा, दोनों को जोड़ दोगे तो लोड। इस तरह से अपन निकालते हैं। तो अपन इसी क्वेश्चन को कंटिन्यू कर देते हैं। आप क्वेश्चन नंबर वन डाल करके इसको उतारो, मैं क्वेश्चन नंबर टू आपको लिखवाता हूं। ये क्वेश्चन नंबर वन था, अब क्वेश्चन नंबर टू लिखते हैं अपन इसके बाद में, इसी को कंटिन्यू कर देते हैं। कैलकुलेट, इसी क्वेश्चन में एक लाइन में बढ़ा देता हूं, चलो पूरा ही लिख देता हूं मैं, लिखता हूं वही क्वेश्चन में, calculate load carrying capacity of a RCC column of 500 mm by 500 mm having total steel Having four steel bars of dia 25 mm and permissible stresses in concrete are 5 newton per mm square, use m बराबर 15। आपको दे रखा है m की वैल्यू 15 यूज करनी है अपन को, m की वैल्यू 15 यूज करनी है और साथ में क्या है, परमिसेबल स्ट्रेसेस इन कंक्रीट 5 न्यूटन पर एम स्क्वायर है। अब इस क्वेश्चन को करते हैं अपन। पहले तो आप हिंट के लिए इस चीज को उतार लो, आप हिंट के लिए क्या उतार लो, आप हिंट के लिए इसको उतार लो भाई कि क्या निकालना है अपन को। ये चीज़ें तो गिवन है, आप यहाँ से निकालोगे पी एस, यहाँ से पी सी निकालोगे, दोनों को जोड़ दोगे तो पी आ जाएगा। ये आपका हिंट के लिए। अब अपन करते हैं गिवन सिग्मा सी बराबर 5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, एम बराबर 15, एरिया ऑफ कॉलम, कॉलम का एरिया कितना है 500 बाय 500 बराबर एरिया ऑफ स्टील कितना है भाई, चार बारह पच्चीस की चार गुणा में पाई बाई फोर इंटू में डी का स्क्वायर, तो कितना आया 625 गुणा में तीन पॉइंट एक चार, एक सौ उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बासठ पॉइंट पाँच एम एम स्क्वायर। ये तो एरिया ऑफ स्टील है, ये टोटल एरिया, तो एरिया ऑफ कंक्रीट क्या हो जाएगा, total area minus area of steel. ये आ गया हमारा एरिया ऑफ स्टील आ गया, ये total area, area of concrete आ गया। अब आपको क्या चीज़ निकालनी है, एक तो मुझे सिग्मा एस निकालना है, सिग्मा एस निकालना है। सिग्मा एस क्या होता है हमारा, एम इंटू में सिग्मा सी, हम अभी तो देखा था लास्ट टाइम, और वो वैल्यू कितनी है 15 इंटू में 5 बराबर 75 न्यूटन पर M M square. Sigma C पता है, तो लोड कैरिंग कैपेसिटी Load carrying capacity capital P बराबर load carried by steel plus में load carried by concrete. Capital P बराबर प्लस में P C. Capital P, P S कैसे निकालेंगे मैं, स्ट्रेस इंटू में एरिया ऑफ स्टील प्लस में स्ट्रेस ऑफ कंक्रीट इंटू में एरिया ऑफ कंक्रीट। तो स्ट्रेस इन स्टील कितना है 75, एरिया ऑफ स्टील कितना है उन्नीस सौ बासठ पॉइंट पाँच, प्लस में ये कितना है अपना सिग्मा सी 5 था, एरिया ऑफ कंक्रीट कितना है हमारा चौंतीस आ, चौबीस अस्सी सैंतीस पॉइंट पाँच। इन दोनों का हम जोड़ देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। इनको मैं जोड़ता हूँ, तेरह सौ सत्तासी पॉइंट तीन सात तीन आठ किलो न्यूटन, इतना लोड भाई ये झेल सकता है। तो ये हमारा कंप्लीट सेक्शन था, किससे रिलेटेड, कंपोजिट से। इससे ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछेगा, ये इस तरह के क्वेश्चंस पूछ सकता है, ये मैंने आपको बता दिया। ठीक है भाई, इसको उतार लो। इसके बाद फिर अपन नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा वो है टेम्परेचर स्ट्रेसेस। हाँ, टेम्परेचर स्ट्रेसेस को चलो नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, टेम्परेचर, टेम्परेचर स्ट्रेसेस, और उसके बाद में फिर अपन देखेंगे इलास्टिक कांस्टेंट। तो टेम्परेचर स्ट्रेसेस बच रहा है अपना, और क्या बच रहा है, इलास्टिक कांस्टेंट बच रहा है। उन दोनों को अपन देखते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। ठीक है भाई, thank you so much.